Hello student, welcome to subhash sir classes. Student, इस वीडियो में बात करता हूं मैं आपसे एग्जाम में आने वाले सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं जो बोर्ड एग्जामिनेशन में डेफिनेटली आने वाले हैं आपके। तो इन क्वेश्चंस को ढंग से और मन से पढ़िएगा क्योंकि एग्जामिनेशन में आ जाएंगे तो आपको अच्छे नंबर भी दिलाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टूडेंट, फर्स्ट क्वेश्चन ये कहता है विच चार्ज इज पॉसिबल और नॉट पॉसिबल। इनमें से ऐसा कौन सा चार्ज है जो पॉसिबली है और पॉसिबली नहीं है। मीन्स जब आवेश की बात करते हैं तो इन चारों विकल्प में से कौन से ऑप्शंस हो सकते हैं जो चार्ज के लिए संभावित हैं। तो आप यह ध्यान दीजिएगा कि आपको क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज के बारे में पता है, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज के बारे में कि कभी भी जब चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो फुल मार्क फुल नंबर में ही होता है, कभी भी वो फ्रैक्शन में नहीं होता। तो आपका ये चार्ज पॉसिबल है क्योंकि प्लस टू ही है, टोटल नंबर हमारे पास टू आ रहा है, दो इलेक्ट्रॉन का लेन देन हो सकता है। सिमिलरली ये माइनस तीन है, ये भी पॉसिबल है, दो इलेक्ट्रॉनों का लेन देन हो सकता है, पूर्ण नंबर में है यानी कि होल नंबर में है। सिमिलरली ये भी पॉसिबल है, ठीक है। ये वाला पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये फ्रैक्शन में है, क्योंकि ये फ्रैक्शन में है और फ्रैक्शन में कभी भी चार्ज का लेन देन नहीं होता, ठीक है। अब आप देख रहे हैं कि थ्री बाई टू है, यानी कि थ्री बाई टू का मतलब होता है वन पॉइंट फाइव ई। कभी भी इलेक्ट्रॉनों का लेन देन ये क्या पॉइंट में पॉसिबल नहीं है, क्लियर होगा। तो इसलिए ये वाला जो ऑप्शंस में से ये तीन ऑप्शंस आपके सही हैं जो कि फुल नंबर में दिए हुए हैं या फिर होल नंबर में दिए हुए हैं। ये 1.5 पॉसिबल नहीं है क्योंकि दशमलव में आ गया या पॉइंट में आ गया, क्लियर है। तो which charge is not possible, तो ये वाला पॉसिबल आपका नहीं है, क्लियर हो गया। ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जामिनेशन में, इसको ढंग से आप पढ़ लीजिएगा। चलिए अब दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन कहता है write expression of electric force between two charges. दो चार्जेस के बीच में इलेक्ट्रिक फोर्स यानी कि वैद्युत बल के बारे में बात करनी है। तो आपको पता है ये दो चार्जेस मेरे लिए हुए, ठीक है। ये आपका Q1 चार्ज है, ये आपका सपोज Q2 चार्ज है, दोनों पॉजिटिव नेचर के हैं, रिपल्शन होगा। डिस्टेंस है इसके बीच में कितना आर है। तो फॉर्मूला फॉर रिफ्रैक्शन या reflection one upon four pi epsilon naught K Q one multiply Q two by R square, clear है। तो इस तरीके का शॉर्ट क्वेश्चन आएगा तो आपको ये पॉइंट बनाकर फिगर देना होगा और इंट्रोड्यूस करना होगा क्या है Q1 Q2, ये दोनों चार्जेस हैं, ये आपको लिखना पड़ेगा इसके इंट्रोडक्शन के बारे में, चार्जेस है। और आर इसको, आर क्या है, डिस्टेंस है, distance between two charges, distance between two charges. Okay student, तो ये F is equal to one upon four pi epsilon K Q one Q two by R square. K आपका डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, के क्या है student, dielectric constant, dielectric कांस्टेंट। तो जब भी आप एग्जामिनेशन में कोई शॉर्ट टाइप का क्वेश्चन देंगे तो प्रयास करेंगे प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए। एक फिगर दे दीजिए, उसका एक्सप्रेशन यानी कि फार्मूला, और उसके टर्म्स के इंट्रोड्यूस कीजिए। टर्म्स को इंट्रोड्यूस करना होता है। ओके स्टूडेंट, चलिए अब थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन कहता है what is permittivity of free space, यानी निर्वात की विद्युतशीलता क्या है। तो निर्वात की विद्युतशीलता कौन है? एप्सिलॉन नॉट. क्लियर है, एप्सिलॉन नॉट. इसकी वैल्यू भी आप देंगे eight point eight five ten to the power minus twelve. Clear है, यूनिट आपको याद होना चाहिए इसका, coulomb square by newton metre square. ठीक है, और इंट्रोडक्शन आप इसका दे देंगे। इंट्रोडक्शन में क्वेश्चन में ही आपको मिल जाएगा परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। ठीक है, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस जो मैंने यहाँ लिख दिया, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस को हिंदी में क्या कहेंगे, निर्वात की विद्युतशीलता। तो जो जिस मीडियम में भी आप एग्जाम देंगे उस मीडियम का आप नाम डाल दीजिएगा, जो मैंने लिखा निर्वात की विद्युतशीलता। क्लियर हो गया। तो जब भी ये क्वेश्चन पूछेगा तो आप इसका नोटेशन देंगे, इसकी वैल्यू देंगे, यूनिट भी लिखेंगे और साथ में इसका इंट्रोडक्शन लिखेंगे, तभी आपका कंप्लीट आंसर माना जाएगा। ओके स्टूडेंट, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। थर्ड फोर्थ क्वेश्चन है student, write the unit of charge, यानी कि आवेश के मात्रक लिखने होते हैं। तो ये एग्जामिनेशन में जब क्वेश्चन आएगा आपके, तो सबसे पहले आप इसको लिखिए Q is equal to I T, जो कि आपका बेसिक फॉर्मूला है। क्लियर है, तो यहाँ से एक यूनिट आपका निकल कर आएगा। आई जो कि करंट डिनोट करता है, इसका यूनिट एम्पियर, ओके, और टी फॉर टाइम है यानी कि सेकंड। तो पहला यूनिट आपका आ गया एम्पियर सेकंड। इसी को आप लोग कुलाम भी कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, कुलाम, कुलाम। क्लियर है, तो इसका मतलब कुलाम किसका यूनिट होता है, एक तरीके से एम्पियर सेकंड को ही हम लोग कुलाम कहते हैं। ठीक है, अदर यूनिट में अगर हम बात करें स्टूडेंट तो कुछ यूनिट्स के और भी होते हैं, जैसे E S U, E S U, और दूसरा एक और भी होता है E M U. Okay student, E S U electronic static unit, electronic static unit, और इसको जो मैंने ई एम यू लिखा हुआ है electronic magnetic unit, electronic magnetic unit. Clear है, तो हमारे पास कुल चार्ज के यूनिट कितने हो गए, एम्पियर सेकेंड, जिसको हम कुलाम भी कह सकते हैं, अदर में ई एस यू यानी कि इलेक्ट्रॉनिक स्टैटिक यूनिट, और E M U electronic magnetic unit. Clear है, अब इसके हम देखते हैं कि मेजरमेंट्स क्या-क्या होते हैं। तो अगर हम एक कुलाम के अंदर, ठीक है, ई एस यू काउंट करें तो three into ten to the power nine E S U आपका इस पे एग्जिस्ट करेगा। मतलब three into ten to the power nine E S U अगर होंगे तो उसे वन कुलाम कहेंगे। क्लियर हो गया। सिमिलरली एक ई एम यू की अगर हम बात करते हैं तो three into ten to the power ten E S U इसके अंदर एग्जिस्ट करेंगे। ठीक है, अगर आप थोड़ा इसको स्प्लिट कर दें three into ten to the power सॉरी यहाँ पे टेन लेना है आपको, एटीन नहीं। तो अगर हम स्प्लिट करेंगे तो टेन है, तो आप यहाँ पे नाइन कर लीजिए और इंटू टेन कर दीजिए, ठीक है, ई एस यू। तो आप देखेंगे कि ये वाला फ्रैक्शन तो यही वाला आ गया, क्लियर है। तो इसको हटाकर हम लिख सकते हैं क्या, ई एस यू। क्या लिख सकते हैं student, E S U. Clear है। Three into ten to the power nine, इस ई एस यू को यहाँ लाओ इंटू टेन, क्लियर हो गया। अब आप इसको मेजर करा के देखिए ये किसके बराबर आ रहा है इन सब में से, तो ये आ रहा है इसके बराबर। ये क्लियरिटी के साथ भी देखिए, three into ten to the power nine E S U, three into ten to the power nine E S U, इसको क्या कह सकते हैं, कुलाम। तो आप इसको हटा दीजिए और इसकी जगह पर लिख दीजिए कुलाम, तो ये हो जाएगा टेन कुलाम। क्लियर है स्टूडेंट, क्या हो जाएगा, टेन कुलाम। मीन्स एक ई एम यू की वैल्यू आती है टेन कुलाम। क्लियर है। तो ये सारे यूनिट्स आपको ध्यान देने होंगे जो एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। क्लियर है। ये जितने भी यूनिट्स लिखे हैं स्मॉल, ये सारे के सारे यूनिट्स आपके स्मॉल यूनिट्स में आते हैं। अगर हम लार्ज यूनिट की बात करते हैं तो सबसे लार्ज यूनिट जो होता है, लार्जेस्ट यूनिट, ठीक है, वो फेराडे है। फेराडे, ध्यान दीजिएगा, चार्ज का सबसे बड़ा यूनिट कौन सा होता है, फेराडे होता है। अगर एक फेराडे की बात हम करें तो ये छियानवे हज़ार पाँच सौ, छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम के बराबर होता है। ओके स्टूडेंट, तो इस वाले क्वेश्चन में मैंने आपको चार्ज के ऑल ओवर सारे यूनिट्स आपको बता दिए हैं मैंने। क्लियर हो गया। इसको आप ढंग से क्वेश्चन को रिपीट कीजिएगा, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। क्लियर है। जैसे कि एक ई एम यू कितने कुलाम के बराबर होता है, एक ई एम यू में कितने ई एस यूज़ होते हैं, या एक कुलाम कितने ई एस यू के बराबर होता है, और सबसे बड़ा यूनिट कौन है, फेराडे, एक फेराडे में कितने कुलाम्स होते हैं। ओके स्टूडेंट, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में स्टूडेंट्स है कि expression of intensity of electric field, यानी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला लिखना है हमको। ठीक है, तो इसके लिए आप ध्यान दीजिए कि सपोज ये इलेक्ट्रिक फील्ड है मेरा, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, क्लियर है। अब इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर में हमने कोई टेस्ट चार्ज पुटअप किया हुआ है, टेस्ट चार्ज। तो टेस्ट चार्ज इसके ऊपर जब पुट करोगे तो पूरे इस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इस पर एक फोर्स अप्लाई होगा, इलेक्ट्रिक फोर्स। ओके, तो इस electric force divided by this test, test charge, तो इसको कहेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। चूंकि ये आपको पता है एफ वेक्टर क्वांटिटी, तो लगा दीजिएगा इस vector quantity, electric field is vector quantity, तो इस पर भी लगा दिया गया। क्लियर है। और आपको ये पता है जब इसको एक्सप्लेन करेंगे, इसको एक्सपेंड करेंगे, एफ की वैल्यू पुटअप करेंगे, तो one upon four pi epsilon zero K Q by R square, ये फॉर्मूला जनरेट हो जाएगा। ठीक है, और यूनिट जरूर देना है न्यूटन पर कुलाम। तो इस तरह से जब शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से दिखाइए, ठीक है, इसमें एक टेस्ट चार्ज रिप्रेजेंट कीजिए, उस पर इस तरह से तीर से फोर्स को रिप्रेजेंट कीजिए कि ये फोर्स अप्लाई कर रहा है ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस चार्ज के ऊपर। तो बेसिक फॉर्मूला हो जाएगा एफ बाई क्यू नॉट। जब आप इस एफ को खोलेंगे, इसकी वैल्यू पुटअप करेंगे, तो आपको सॉल्व होने के बाद में ये एक्सप्रेशन फाइंड आउट हो जाता है, one upon four pi epsilon zero K Q by R square. ये शॉर्ट क्वेश्चन है तो आपको इतना ही लिखना ही होगा एग्जामिनेशन में, यूनिट जरूर देना है आपको। ओके स्टूडेंट, चलिए अब सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं।
सिक्स्थ क्वेश्चन ये कहता है कि जब किसी घर्षण से किसी वस्तु को चार्ज करते हैं, यानी कि जब हम कोई फ्रिक्शन क्रिएट करेंगे और उससे चार्ज क्रिएट होगा तो उसके मास में, यानी कि भार में या वेट में कह सकते हैं, मास ऑब्लिक वेट में क्या डिफरेंसेस आएंगे। तो बिल्कुल डिफरेंसेस आएगा स्टूडेंट। जैसे आप ये देखिए कि ये अगर दो ऑब्जेक्ट्स मैंने लिए हुए हैं, उन दोनों को आपस में मैंने रबिंग किया हुआ है, ठीक है, तो रबिंग के बाद अगर ये इसने कुछ इलेक्ट्रॉन्स इसको इसको ट्रांसफ़र कर दिए तो ये पॉजिटिव चार्ज है और ये कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज हो जाएगा। अगर यहाँ से इलेक्ट्रॉन इसमें ट्रांसफ़र होते हैं, ए ऑब्जेक्ट से बी ऑब्जेक्ट में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हुए, ठीक है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल कर इसमें चले गए, तो जिसमें इलेक्ट्रॉन गए, फ्री इलेक्ट्रॉन जिसमें मूव किए वो नेगेटिवली चार्ज हो गया, और जिससे में से इलेक्ट्रॉन निकले हुए हैं यानी कि एग्जिट किए हैं वो पॉजिटिवली चार्ज हो गया। तो एक प्रेजेंस ऑफ माइंड है स्टूडेंट कि इसमें इलेक्ट्रॉन कम पड़ जाएंगे और इसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाएंगे, यानी कि इसमें इलेक्ट्रॉन आपके कम होंगे और इसमें क्या हो जाएंगे, ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका मास घट जाएगा और इसका मास बढ़ जाएगा, क्लियर है। तो इसका मास यानी कि द्रव्यमान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और इसका द्रव्यमान यानी कि मास क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा, यानी कि बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। क्लियर हो गया। तो इसका मतलब कि चार्जिंग के बाद मास में फ़र्क आता है। तो क्या लिखा हुआ ऑप्शन, सदैव बढ़ता है, सदैव घटता है, थोड़ा बढ़ता है या घट जाता है, एक जैसा रहता है। तो एक जैसा तो नहीं रहता, क्रॉस सदैव घटता है ऐसा तो है नहीं, एक जगह बढ़ भी रहा है एक जगह घट भी रहा है, तो ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये आपका ठीक है, थोड़ा बढ़ जा, बढ़ सकता है या घट भी सकता है। क्लियर है आप लोग का। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट की तीन इलेक्ट्रॉन आवेश वाले 0.001 मिलीग्राम द्रव्यमान की एक बूंद को बैलेंस करना है और उसके लिए कितना विद्युत क्षेत्र रिक्वायर होगा। मतलब तीन इलेक्ट्रॉन हैं आपके पास में आवेश वाले, इतने मिलीग्राम का मास है और एक ड्रॉप है जिसको बैलेंस करना है इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो इसको ऐसे समझ सकते हैं आप। सपोज ये है आपका पास इलेक्ट्रिक फील्ड, ये पॉजिटिवली चार्ज प्लेट है, नेगेटिवली चार्ज है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। ठीक है, इस इलेक्ट्रिक फील्ड में एक इलेक्ट्रॉन है आपके पास, मतलब चार्ज है, तीन इलेक्ट्रॉन को उसको बैलेंस करना है। तो आपको पता है नीचे वेट लगेगा एम जी, और उसको बैलेंस करने के लिए इलेक्ट्रिक फोर्स यूज होगा क्यू ई, ये इलेक्ट्रिक फोर्स है एफ। क्लियर है। अब यहाँ पे ये खुद ही कह रहा है कि ये बैलेंस है, तो बैलेंस का मतलब ये है कि अपवर्ड फोर्स और डाउनवर्ड फोर्स दोनों ही बराबर होंगे। ओके, तो हम इसको लिख सकते हैं M G is equal to Q E. Clear है, M G is equal to Q E, और हमें निकालना क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कि वैद्युत क्षेत्र। तो ई निकालना है तो क्यू इसके डिवाइड में आ जाएगा, तो E is equal to M G by E is equal to M G by Q okay तो एम इंटू जी और ये Q Q is equal to आपको पता है एन ही होता है। क्लियर हो गया? अब आता है मास ठीक है? तो मास आपको यहाँ लिखा हुआ है zero point zero zero one milligram clear है? तो मिलीग्राम है स्टूडेंट तो मिलीग्राम मिली की वजह से, ये मिली की वजह से ten to the power minus three add कर लो। फिर ग्राम भी है, उसको के जी में कन्वर्ट करोगे टेन टू द पावर फिर माइनस थ्री आ जाएगा। तो ये तीन और ये तीन कितने हो गए आपके पास? तीन और तीन हो गए आपके छः और एक, दो, तीन, ज़ीरो इधर आएँगे आपके स्टैंडर्ड फॉर्म में आने के लिए। तो यानी कि तीन प्लेस और आएगा तो माइनस तीन, यानी माइनस तीन माइनस तीन और माइनस तीन, कितना हो जाएगा? माइनस नौ, तीन तीन छः तीन, नौ। तो इसका मतलब मास की जगह पे हम लिखेंगे ten to the power minus nine. G की वैल्यू आपको पता है nine point eight divided by N. N क्या है? नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन। तो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन कितने लिखे हुए तीन। तो यहाँ लिखेंगे तीन। और इलेक्ट्रॉन का बेसिकली चार्ज कितना होता है? One point six ten to the power minus nineteen coulomb. Clear student? और आप इसको आप सॉल्व कर दीजिएगा, ठीक है। सॉल्व करने के बाद आप अपने आंसर को इसमें से मैच करा सकते हैं कि कौन सा आएगा, ठीक है। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा भी कि इनमें से कौन सा आंसर आपका यहाँ पे टैली करता है। क्लियर है स्टूडेंट? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड बाय फिगर आपसे जनरेट कीजिएगा, ठीक है। M G is equal to Q E, M G क्या है? वेट है जो नीचे काम करेगा, क्यू ई इलेक्ट्रॉनिक फोर्स जो ऊपर की तरफ बैलेंस करेगा इसको, ठीक है। ओके स्टूडेंट, तो एम जी क्यू डिवाइड में Q is equal to N E, सारी वैल्यूज को पुटअप कीजिए और यहाँ पे आंसर आप लाइए और उसमें से टैली करा लीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जामिनेशन में डेफिनेटली पूछा जाता है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट ये कहता है कि दो चार्जेस के बीच डिस्टेंस को तीन गुना कर दीजिए, मतलब दो चार्जेस है जिनके बीच के डिस्टेंस को तीन मल्टीपल कर दिया, तीन गुना बढ़ा दिया गया, तो चार्जेस के बीच फोर्स पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो इसके लिए स्टूडेंट आपको करना है, ऑप्शन ये दिए गए हैं, इसको सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है। आपको ये पता है कि एफ इज इक्वल टू होता है K Q one Q two by R square. चूँकि डिस्टेंस के बारे में बात हो रहा है तो बाकी को हम प्रोपोर्शनलिटी में ले लेंगे, F proportional one upon R square. Clear है? प्रोपोर्शनलिटी के सिंबल को हटा दोगे तो के बाई आर स्क्वायर, एक बेसिक आपका स्ट्रक्चर बन जाएगा फॉर्मूले का। क्लियर है? अब आप एफ वन यूज़ कीजिए, तो F one is equal to K by R square. F two use कीजिए आप, तो अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन कितने मल्टीपल बोल रहा है, तीन गुना बोल रहा है। इसके लिए आप के अपॉन आर को प्लेस करके डिस्प्लेस करके यहाँ पे थ्री आर लिखिए, क्योंकि तीन गुना बोला है ना उसने, तो ये आ जाएगा के बाई में नाइन आर स्क्वायर. क्लियर है? ये वन इक्वेशन हो गया, ये सेकंड इक्वेशन हो गया, इनको डिवाइड कर दीजिए, तो F one divided by F two, F one की वैल्यू है के बाई आर स्क्वायर, ये सामने लिखा हुआ है, divided by K by nine R square. Clear है? अब इसको अगर हम इसको पलट देते हैं तो K by R square multiply nine R square by K, जिसमें आपका के कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर कैंसिल हो गया। क्लियर है? तो आपके पास बचा क्या, F one by F two की वैल्यू कितनी आ रही है, नाइन आ रही है। So F one divided by F two is equal to nine. Clear है? तो आपको सेकंड फोर्स पूछा है, यानी कि एफ टू पूछा है, ठीक है, तो एफ टू इधर आ जाएगा और नाइन नीचे चला जाएगा, तो एफ वन बाई नाइन, यानी कि आपका ये एक्सप्रेशन ऑन रिजल्ट हमें मिल रहा है। आप इसमें मैच कराइए, F by three no, F no, F by nine yes, और एफ बाई सत्ताईस भी नहीं, तो ये नहीं हो सकता, ये तो आपका आंसर आ ही गया है, और ये भी नहीं, ये भी नहीं। क्लियर है सर? तो जब भी बोर्ड के एग्जामिनेशन में इस टाइप के क्वेश्चन करेंगे तो पहले आपको प्रेजेंट करना होगा, ये नहीं कि सीधा आपने टिक मार दिया, टिक मार देंगे तो नंबर नहीं मिलने वाला। पहले आप प्रेजेंट कीजिए, जो रिजल्ट आएगा उसके हिसाब से हम मार्किंग कीजिए। ओके स्टूडेंट, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाइन्थ। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है कि electric lines of forces intersect each other और नॉट, क्या बल रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं? तो हमेशा आंसर आपका आएगा नहीं, कभी भी इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। क्यों? क्यों अगर वो करती सपोज इस तरीके से, तो इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पर एक टेंजेंट यहाँ ड्रॉ हो जाएगा, एक टेंजेंट आपका यहाँ ड्रॉ हो जाएगा। क्लियर है? जो कि पॉसिबल नहीं है, टेंजेंट वन टेंजेंट टू, और आपको पता है कि किसी भी एक सिंगल पॉइंट पर एक ही टेंजेंट पॉसिबल है, एक सिंगल पॉइंट पर एक ही टेंजेंट पॉसिबल है, लेकिन यहाँ तो कितने टेंजेंट आ गए, दो, जो कि पॉसिबल नहीं है। क्लियर स्टूडेंट? तो ये ध्यान देना कि कभी बल रेखा एक दूसरे को काटती नहीं है, electric lines of forces it doesn't intersect each other, क्योंकि अगर वो इंटरसेक्ट करती तो इस पॉइंट पर, इंटरसेक्शन के पॉइंट पर दो टेंजेंट खींचे जा रहे हैं यहाँ पे, जो कि पॉसिबल नहीं है। टेंथ एंड लास्ट क्वेश्चन ये कहता है कि अगर किसी डिस्टेंस पर, आर डिस्टेंस पर दो चार्जेस प्लेस हैं, एक प्लस चार क्यू और एक माइनस टू क्यू, ठीक है, और उन दोनों के बीच में फोर्स भी एक्ट कर रहा है, अगर हम दोनों को टच कराकर वापस वहीं रख दें तो उनके बीच में फोर्स क्या होगा। तो पहले हम देखते हैं कि इस चार्ज और इस चार्ज के बीच में फोर्स कितना एक्ट करता है। ओके, तो F one is equal to K Q one Q two by R square. K Q one के प्लेस पर आप चार क्यू ले लो, क्यू टू के प्लेस पर minus two Q, distance R square, ये हो जाएगा के चार दूना आठ Q square divide by R square. ये क्वेश्चन नंबर वन आ गया। क्लियर है? अब ये बात ध्यान देने की बात है कि अगर दोनों चार्जेस को पास में टच करा दिया जाए तो इनका जो चार्ज होगा दोनों का बराबर हो जाएगा, लेकिन जो बराबर चार्ज होगा वो इन दोनों के एवरेज वैल्यू के बराबर होगा। ठीक है, किसके बराबर होगा? एवरेज वैल्यू के बराबर होगा। तो एवरेज वैल्यू आप पहले निकाल लो, एवरेज वैल्यू। ठीक है, तो four Q plus minus two Q divided by two, तो चार क्यू में से दो क्यू गया तो कितना बचेगा, दो क्यू बाई दो, दो कट गया आपका क्यू, यानी ये चार्ज दोनों चार्जेस के ऊपर प्रेजेंट होगा। क्लियर है? तो अब हम एफ टू फोर्स निकालते हैं, फोर्स एफ टू। क्लियर है स्टूडेंट? तो एफ टू फोर्स निकालोगे, formula K Q one Q two by R square. K Q one के प्लेस पे भी क्यू आएगा, क्यू टू के प्लेस पे भी क्यू ही आएगा, डिवाइड बाई आर स्क्वायर. ये हो जाएगा K Q square by R square, equation number two, और, और ये इक्वेशन नंबर वन था आपका। क्लियर है? अब इन दोनों फोर्सेस को डिवाइड कर दो आपस में, इन दोनों फोर्सेस को डिवाइड कर देते हैं। क्लियर है? तो दोनों फोर्सेस को डिवाइड करेंगे तो F one divide by F two, F one की वैल्यू ऊपर है आठ K square by R square divided by K Q square by R square. ठीक है, आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, आठ और ये भी कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ आपके पास क्या बचेगा, आठ, क्या बचेगा, एट बचेगा। क्लियर है? इस एट को डिवाइड में ले लो तो एफ वन डिवाइड बाई आठ is equal to F two. तो ये पता चल गया कि हमारा सेकंड फोर्स कितना हो जाएगा, पहले फोर्स का एट्थ पार्ट हो जाएगा। क्लियर है? अब इसको हम ऑप्शन में देखते हैं कि है कि नहीं है। ठीक है, F, F by two, F by four, yes, ये वाला आंसर राइट है और ये रंग क्रॉस है। क्लियर है स्टूडेंट? तो ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इसको जरूर सॉल्व कर लीजिएगा। Thank you very much student, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।